North south international transport corridor मंसूबे में भी शमूलियत का फैसला किया है।
देखिए ना, ये क्यों हमने उसमें ज्वाइन कर रहे हैं? क्योंकि पुतिन, प्रेसिडेंट पुतिन और रशिया ने बाय नेम स्पीच में कहा कि हमें चाहते हैं कि पाकिस्तान शामिल हो। पाकिस्तान की कितनी कदर है।
लेकिन इनका कहना है कि हाँ हो सकता है, क्योंकि भारत को भी इसराइल ने सपोर्ट किया था उन्नीस सौ निन्यानवे के कारगिल वॉर के अंदर, इसीलिए भारत भी यहाँ पे एक अपना पुराना एहसान चुका रहा है कि भारत एक रिटर्न अ फेवर दे रहा है, यानी कि एहसान चुका रहा है।
जब कारगिल हुआ था तो उसमें भी इसराइल ने बहुत एडवांस्ड वेपनरी दी थी और इंटरनेशनल सैटेलाइट के ज़रिए उन्होंने पाकिस्तानी पोजीशंस मुहैया फरमाई थी कर्टसी यूनाइटेड स्टेट्स।
सत्ताईस टन धमाका खेज मवाद से लेस माल बरदार जहाज भारत से इसराइली बंदरगाह पहुंच गया। इस जहाज में ऐसे गोला बारूद और तबाहकुन बम शामिल हैं जो गजा पर बमबारी में इस्तेमाल हो रहे हैं।
उसने उनको वेपन्स भी दिए हैं, उसने उनको ड्रोन्स भी दिए हैं, हत्ता कि जो ड्रोन्स उनकी अपनी फ़ौज को सप्लाई होने थे वो रोक के उन्होंने वो ड्रोन जो है इसराइल को भेजे हैं।
ठीक।
और ये मैं आप नहीं कह रहे हैं, हमारा कोई सफीर नहीं कह रहा है, ये इसराइल का अपना सफीर कह रहा है।
उनका अपना
हैदराबाद की जो फैक्ट्री थी वो भारत के जो मिलिट्री फोर्सेस हैं उनके लिए सेटअप करी थी, लेकिन इमरजेंसी में 20 ड्रोन इजराइल को भेजे गए, यानी कि भारत ने बोला कि ठीक है जो हमारी जरूरतें हैं उनको हम थोड़ा सा रोक लेंगे।
अमेरिका, इंडिया और इसराइल पाकिस्तान को घेरा डाल रहे हैं और हमें इसकी समझ नहीं आ रही।
इसराइल जो है वो इनफैक्ट अमेरिका के शह पे या अमेरिका उसको प्रमोट कर रहा है कि इंडिया के साथ वो तावन करे।
Now India has started helping Israel, and if anybody in India feels bad, you know, because Israel is attacking Hamas, anybody in India feels bad because of that, that person needs to have his head checked.
जो स्टेटमेंट उन्होंने दी, जो पाकिस्तान के इस वक्त रूस में सफ़ीर है मोहम्मद खालिद जमाली, उन्होंने ये कहा कि जो पाकिस्तान है वो उसने फैसला किया है असूली तौर पर कि जो एक international north south transport corridor है उसमें पाकिस्तान अब बाकायदा तौर पर शामिल होगा।
अब सुनने में ये आ रहा है कि एनुअल इंडिया रशिया समिट हो रही है और ये एक जिसे आप कह लें कि पिछले पाँच सालों में ये पहली दफ़ा हो रहा है कि नरेंद्र मोदी जो हैं वो रशिया जा रहे हैं।
रशिया आपको कदर की निगाह से देख रहा है, ईरान आपसे तल्लुकात बढ़ा रहा है, चाइना आपको पाकिस्तान की जरूरत है, वस्ती Asia is looking towards Gwadar. हमारे तो इतनी अपॉर्चुनिटीज है, अल्लाह ताला ने इतना फजल किया है पाकिस्तान पर।
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आज कौमी असम्बली के बजट इजलास में खिताब करते हुए एक तरह से एतराफ़ जुर्म कर लिया कि ये I am F का बजट है। इससे पहले किसी वज़ीर आज़म ने इस तरह का एतराफ़ कौमी असम्बली में, वो भी बजट इजलास के दौरान नहीं किया। क्या ये बाइस शर्मिंदगी नहीं है कि हम I am F के बनाए हुए बजट पे अपने मुल्क को चला रहे हैं?
हालांकि हम अफगान जिहाद में अमेरिका के पार्टनर
अमेरिका के पार्टनर थे, लेकिन आज तो I am F का प्रेशर तब से कहीं ज्यादा है। आज
अब हम डर गए मेरे ख्याल में ज्यादा, हमारे ज्यादा न्यूक्लियर पावर बन गए, लेकिन खौफ ज्यादा आ गया,
हाँ। हम लोग भी डर गए, खौफ ज्यादा
और आप पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात की नौइयत को आप जानते हैं, तो आखिर कैसे पाकिस्तान एक ऐसे कॉरिडोर का हिस्सा बन सकता है जब आपके ताल्लुकात की एक नौइयत ये हो।
वेस्ट को इस चीज़ की आदत नहीं है और वो ये है कि वेस्ट कह रहा है कि इंडिया की सारी सपोर्ट तो उनके लिए होनी चाहिए, लेकिन नरेंद्र मोदी और डॉक्टर जयशंकर जो हैं वो समझते हैं कि हमें रशिया जो है उसके साथ बड़े इंपॉर्टेंट और अच्छे ताल्लुकात रखने की ज़रूरत है।
तो आप मोदी के तीसरी बार मरतबा वज़ीर आज़म बनने को आप क्या देखते हैं, क्या कोई बेहतरी आएगी हमारे ताल्लुकात में, पाक इंडिया रिलेशन में?
तो इंडिया बड़ा मुल्क है, हम चाहते हैं इंडिया से अच्छे ताल्लुकात हो, होने चाहिए, हमारा हमसाया है।
तो इसको सामने रखते हुए I am sure कि जो भारत है वो भी तो नहीं चाहेगा कि एक ऐसी राहदारी जिसका वो ओरिजिनल फाउंडर भी है, उस ओरिजिनल राहदारी का सिग्नेटरी भी है, कि पाकिस्तान को उसमें शामिल किया जाए।
जिसका नाम भी आप देखते हैं कि इस किस्म का रखा कि जिसमें चीनियों को उनका मकसद था कि खुश करना है, चीनियों के कंधे के रख ऊपर रख के इन्होंने इस बंदूक को चलाने की कोशिश की, जब इन्होंने उसको अज़ब अज़म इस्तेहकाम का नाम दिया। लेकिन अब ये इससे बैकआउट कर गए हैं।
Hello friends, welcome to our channel. जैसा कि आपने वीडियो में देखा, इजराइल के एम्बेसडर ने खुलासा किया है कि भारत हमें ठीक उसी तरह मदद कर रहा है जिस तरह इजराइल ने कारगिल के वक्त भारत को की थी। कारगिल के टाइम कोई भारत के साथ नहीं था और भारत को कोई मदद की बहुत ज़रूरत थी। अमेरिका ने भी अपना जीपीएस सिस्टम की हेल्प भारत को नहीं दी थी ताकि हम हमारे बॉर्डर के अंदर घुस चुके दुश्मनों की लोकेशन ट्रेस कर सकें। तब इजराइल ने सबके विरुद्ध जाते हुए भारत की हर चीज़ में मदद की और आज भारत दुनिया के अगेंस्ट जाते हुए इजराइल की मदद कर रहा है। भारत ने इजराइल को 20 ड्रोन दिए हैं जो कि भारत अपने डिफेंस के लिए मैन्युफैक्चर कर रहा था, पर इजराइल की ज़रूरत है तो उसने वही ड्रोन पहले इजराइल को दे दिए। पाकिस्तान को यह सब देखकर बहुत मिर्ची लग रही है क्योंकि वो हमास को फेवर करता है। आपका इस पर क्या विचार है, आप हमें वीडियो पर कमेंट्स करके बता सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। चलिए वीडियो में आगे चलते हैं।
भारत बीच में आया और भारत ने बोला कि ठीक है, हम आपको सपोर्ट करेंगे जैसा कि आपने हमें सपोर्ट करा है। एक और चीज सामने आई कि you know नई दिल्ली ने इजराइल को Hermes 900 drones, actually Hermes originally technology तो ये ये इजराइल की है, लेकिन अब क्या हो रहा है कि इजरायली कंपनी भारत में आई और भारत की कंपनी के साथ इन्होंने गठजोड़ करा, I think Adani group के साथ, if I am not mistaken, अगर मैं गलत नहीं बोल रहा तो। और इनका जो गठजोड़ था, हैदराबाद में इन्होंने ड्रोन्स बनाए और वर्ल्ड क्लास ड्रोन्स हैं, गजब के ड्रोन्स हैं। ये यहां से भारत से फिर इजराइल सपोर्ट करे। तो ये जो ड्रोन्स हैं ये बन रहे हैं हैदराबाद में, हैदराबाद से इनको एक्सपोर्ट करा, अब ये इजराइल में है और इजराइल में ये ड्रोन अपनी सर्विसेज दे रहे हैं। Hyderabad factory was set up to cater to the requirements of the Indian military forces.
हैदराबाद की जो फैक्ट्री थी वो भारत के जो मिलिट्री फोर्सेस हैं उनके लिए सेटअप करी थी, लेकिन इमरजेंसी में 20 ड्रोन इजराइल को भेजे गए। यानी कि भारत ने बोला कि ठीक है, जो हमारी जरूरतें हैं उनको हम थोड़ा सा रोक लेंगे, कोई बात नहीं, आप अभी युद्ध लड़ रहे हैं, आपकी जरूरत पहले है, हम अपनी जरूरत पीछे रखते हैं, इजराइल की जरूरत आगे रखते हैं। 20 ड्रोन हैदराबाद से भेजे गए all the way to Israel. The decision to supply the drones to Israel was likely approved by the highest official in India, likely due to Israel being one of the main arms supplier to the country. यहां पे उन्होंने एक बात और बोली है, उन्होंने ये बताया है कि साहब ऐसा है कि ये जो ड्रोन सप्लाई वाली बात है, हर्मीज 900 वाले ड्रोन जो हैदराबाद से इजराइल गए, ये सप्लाई क्यों करे? इसलिए सप्लाई करे क्योंकि इजराइल भी भारत को बहुत सारे हथियार बेचता है। बहुत सारे हथियार जो हाईटेक वेपन्स इंडिया में बहुत सारे हैं जो इजराइल के हैं। तो ये देखिए, बात ये होती है ना कि ये जो हथियार एक दूसरे को देना, एक दूसरे की मदद करना, यार ये बहुत समय तक, और मैं, मुझे इस चीज का बड़ा दुख है कि हमारी तरफ से ना बिल्कुल एक तरफा मामला था। इजराइल लगातार दर लगातार भारत की मदद कर रहा था। Israel was helping India. I am talking about 2 decades, 3 decades back. Israel was helping India. India was not helping Israel. Now India has started helping Israel. And if anybody in India feels bad, you know, because Israel is attacking Hamas, anybody in India feels bad because of that, that person needs to have his head checked.
तो फ्रेंड्स, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी बजाना मत भूलिएगा। Thank you.